बड़ी खबर रांची से है, जहां बता दें कि OSD Sanjeev Lal एवं सहायक जहांगीर आलम से पूछताछ जारी रहेगी। 6 दिनों की ईडी रिमांड पर हैं दोनों। ईडी की रिमांड पर दोनों से पूछताछ हो रही है। ईडी ने कल मंत्रालय पहुंचकर संजीव लाल के दफ्तर से जब्त किए थे रुपए और दस्तावेज। सोमवार को हुई छापेमारी में करोड़ों रुपए बरामदगी के बाद गिरफ्तार कर इन्हें कोर्ट में पेश किया गया था। और आप बता दें कि अब अगले 13 मई तक ये ईडी इनसे पूछताछ करेगी। संजीव लाल के दफ्तर पर भी कार्रवाई की गई है। ईडी ने कल कुछ रुपए और दस्तावेज जब्त किए हैं। और ज्यादा जानकारी के साथ जी मीडिया संवाददाता कामरान हमारे साथ जुड़े हुए हैं। कामरान, कहा जा रहा है कि संजीव लाल से पूछताछ कल किया गया और उनके ऑफिस से, उनके केबिन से कुछ कैश और दस्तावेज भी जब्त किए गए हैं। क्या जानकारी मिल रही है इसको लेकर? और तो शायद कामरान तक हमारी आवाज नहीं पहुंच पा रही है, तो ये बड़ी खबर देखिए आपको दे दें, OSD Sanjeev Lal और उनके सहायक जहांगीर से ईडी पूछताछ कर रही है। 13 मई तक ईडी इनसे पूछताछ करेगी। 6 दिनों की ईडी रिमांड पर है ये। और ज्यादा जानकारी के साथ संवाददाता कामरान हमारे साथ जुड़े हुए हैं। कामरान, संजीव लाल के केबिन से कल ईडी ने कुछ कैश और दस्तावेज यहाँ पर जब्त किए हैं, इसको लेकर क्या जानकारी मिल पा रही है, क्या कुछ खुलासे हुए अभी?
बिल्कुल, देखिए, जब संजीव लाल और उनके जो नौकर हैं उनके घर पर ईडी ने छापेमारी की थी, तो छापेमारी में करोड़ों रुपए बरामद हुए थे, कई दस्तावेज बरामद हुए थे। उसके बाद दोनों को गिरफ्तार कर पीएमएलए कोर्ट में पेश किया गया और ईडी ये चाहती थी कि मामले की तह तक जाया जा सके, इसीलिए रिमांड के लिए अर्जी दाखिल की। कोर्ट ने 6 दिनों की रिमांड अवधि स्वीकृत कर दी थी, जिसे लेकर कल जो है वो पूछताछ शुरू हुई और आज 6 दिन के रिमांड अवधि का दूसरा दिन है। लेकिन कल जो पूछताछ हुई थी उस पूछताछ में कई और खुलासे हुए थे और अचानक से OSD Sanjeev Lal को लेकर ईडी के जो अधिकारी हैं वो मंत्रालय पहुंच गए थे, उनके केबिन में गए, वहां पर भी कुछ दस्तावेजों को खंगाला गया, वहां पर भी कुछ तकरीबन 3.5 लाख रुपए मिलने की बात सामने आई। 3.5 लाख रुपए और कई दस्तावेज को ईडी ने जब्त किया है। और आज पूछताछ का दूसरा दिन है, जहां एक बार फिर ईडी के अधिकारी दोनों से पूछताछ करेंगे और उम्मीद ये जताई जा रही है कि इस पूछताछ में कई और नए खुलासे हो सकते हैं। वहीं एक जानकारी ये भी निकलकर सामने आ रही है कि जो पैसे बरामदगी हुए थे उसमें कई और लोगों को सम्मन जारी कर पूछताछ के लिए बुलाया जा सकता है। जी।
ठीक है कामरान, तमाम जानकारी साझा करने के लिए, जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो आपको बता दें कि इन दोनों को अभी 6 दिनों की ईडी रिमांड पर भेज दिया गया है, जहां ईडी इन दोनों से पूछताछ कर रही है और 13 मई तक ये पूछताछ जारी रहेगी। रुकते हैं यहाँ छोटे से ब्रेक के लिए।